आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, our question is in which ecosystem is the pyramid of biomass inverted? किसी भी पर्टिकुलर जो हमारा पिरामिड होता है biomass का, वो कौन से ecosystem का inverted होता है? तो आइए देखते हैं। सबसे पहले तो आपको ना biomass क्या होता है इसके बारे में पता होना चाहिए। किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की जब हम बात करते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करते हैं, तो क्या होता है कि उसके अंदर उसकी बॉडी का dry weight, dry body weight कितना है, ये आपका होता है आपका biomass. ठीक है, अब हमारा क्वेश्चन ये है कि इस पर्टिकुलर ecosystem में इसका जो पिरामिड होता है, और पिरामिड कैसा होता है, आपको पिरामिड अगर आपने देखा हो कभी तो पिरामिड आपका इस तरह का होता है। ठीक है, ठीक है, अब इन्होंने पूछ रखा है कि इस पिरामिड ऑफ biomass में कौन सा ecosystem का inverted होता है, तो वो ecosystem जिसका पिरामिड ऑफ biomass inverted होता है उसको हम क्या बोलते हैं, मेराइन ecosystem बोलते हैं, ecosystem बोलते हैं। ठीक है, मेराइन ecosystem. आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। अब आइए देखते हैं ये होता कैसे है। तो सबसे पहले हम इसको ना चार पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, एक, दो, तीन, चार। ठीक है, अब सबसे पहले जो आपकी सबसे बड़ी जो फिशेज होती हैं वो आती है, तो इसके अंदर क्या आ जाएगी आपकी सबसे बड़ी जो फिश है, लार्ज फिशेज। ठीक है, सेकंड पार्ट में आपके क्या आ जाएंगी, सेकंड पार्ट में आ जाएंगी आपकी स्मॉल फिशेज। क्लियर है इतनी बात। थर्ड पार्ट की बात करें तो थर्ड पार्ट में आपके वो पर्टिकुलर स्मॉल एनिमल्स आ जाएंगे जिनको हम बोलते हैं जू प्लैंकटन। ठीक है, छोटे-छोटे एनिमल्स या छोटे-छोटे आप इंसेक्ट्स के फॉर्म में कह सकते हो जो आपके पर्टिकुलरली आपके मेराइन मतलब समुद्री पानी में जो मिलते हैं। ठीक है, और फोर्थ पार्ट में आपके कौन से आ जाएंगे, फाइटोप्लैंक्टन, फाइटोप्लैंक्टन। अब आपका जो ये जू वर्ड है ना, ये तो होता है स्पेसिफिकली किसके लिए, किसके लिए होता है, एनिमल्स के लिए। ठीक है, और ये जो फाइटो वर्ड होता है ये होता है किसके लिए, प्लांट्स के लिए। तो आपने जैसे देखा होगा इनमें जो सबसे ज़्यादा biomass होता है वो इस रेंज में होता है। ठीक है, मतलब लेवल ऑफ इंक्रीजिंग ऑर्डर में। ठीक है, अब इनका जो लार्ज फिश का है वो biomass सबसे ज़्यादा इन्हीं का होता है। ठीक है, वही बात करें हम, वही बात करें किसकी, आपकी स्मॉल फिश की, तो इनका biomass लार्ज फिश के कंपैरिजन में कम होता है। फिर सबसे इससे कम हो किसका होता है, जू प्लैंकटन का, और सबसे कम किसका होता है, तो सबसे लीस्ट biomass किसका होता है, आपका फाइटोप्लैंक्टन का होता है। तो इसी तरह से आपका inverted फॉर्म में पिरामिड ऑफ biomass हमें देखने को मिलता है किसमें, मेराइन ecosystem में। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। With this thank you and have a great day.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।